सबसे पहले तो I am safe, I am perfectly fine कि महिला सिपाही कुलबंदर को और किसान प्रदरशन पर कंगना के रोग से नाराज थी जसके चलते उसने एक कदम उठाया वह सिपाही सब की महिला जवान ने भी नेत्री को तब थपड़ वारा जब उद दिली की फ्लाइट पकड़ने के लाउंज में इंतजार कर रही थी अब अस मामले पर कंगना की बहन रंगोली का भी बयान सामने आ चुका है ये रंगोली ने सोशल मीडिया पर इस पूरी घटना पर रियाक्शन दिया रंगोली ने कंगना का विडियो शेयर करते वे लिख्था खालिस्तानियों बस यही उकात है कुमारी तुम लोगों की पीछे से प्लैन करना और अटैक करना लेकिन मेरी बहन की रीड की हड़ी बहुत मजबूत है स्टील की बनी है उसे आप तोड नहीं सकते वो अपने दम पर इस इस्तुती को हैंडल कर लेगी लेगिन पंजाब तेरा क्या होगा किसानों का अंदोलन खालिस्तानियों का अड़्डा था एक बात और कि ये बात साबित हो चुकी है कि सेक्योर्टी की बहुत बड़ी गलती है इस तरह से नहीं होना चाहिए था हम सभी को इसके खलाफ आवाज उठानी होगी इस घाटना के बाद सी आई है सिर्फ कि उस महिला जवान का भी वीडियो सामने आथा जिसने कंग्णार अनौद को थपड़ मारा था उसने क्या कहा था आई आई आपको वो भी वीडियो सुनाते है फिलाल उस पूरे मामले पर आपकी क्या है राए हमेनी चिकॉर्ण इन सेक्षिन पर लिख कर बताना ना भूलिएगा नमस्ते दोस्तों मुझे बहुत जादा फोन कॉल्स आ रहे हैं मीडिया के भी और मेरे शुप चंतोकों के भी सबसे पहले तो I am safe, I am perfectly fine आज चंडिगर एरपोर्ट पे जो हाथसा हुआ वो security check के साथ में हुआ वहाँ पे मैं security check करके जैसे ही निकली तो दूसरे cabin में जो महिना थी जो सुरक्षा करमचारी थी CISF की उन्होंने मेरे उनके पास या उनको क्रॉस करने का इंतजार किया और side से आकर जो है मुझे मेरे face पे hit किया और गालियन देने लगे और जब मैंने उनको पूछा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया तो उन्होंने कहा कि वो farmers for test को जो है वो support करती है और I am safe but my concern is कि जो आतंकवाद और उग्रवाद पंजाब में बढ़ रहा है how do we handle that thank you पंजा